नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं depth of science. स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि ब्रह्मांड में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाले black hole की वैज्ञानिकों ने खोज की है। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। मैं आज आपसे इसी के बारे में बात करूंगा और साइंस से संबंधित रोचक जानकारी के लिए depth of science को subscribe करें। वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में सबसे तेजी से बढ़ने वाले black hole की खोज कर ली है। यह black hole हर दो दिन में सूर्य के भार के बराबर गैस निगल लेता है। उनका अनुमान है कि करीब बारह अरब वर्ष पहले इसका आकार बीस अरब सूर्य के बराबर रहा होगा। यही नहीं, प्रत्येक दस लाख साल के बाद यह एक फीसद बढ़ जाता है। Australian National University A N U की साइडिंग स्प्रिंग ऑब्जर्वेटरी स्थित टेलीस्कोप ने इससे निकलने वाली रोशनी की पहचान की और यूरोपीय एजेंसी की गायका सैटेलाइट ने इसका पता लगाया। शोधकर्ताओं का कहना है कि हर दिन यह भारी मात्रा में गैस सोख लेता है, जिससे उसमें घर्षण और ताप उत्पन्न हो जाता है। इस वजह से यह किसी आकाशगंगा से हजार गुना ज़्यादा चमकीला दिखाई देता है। यदि यह black hole हमारी आकाशगंगा मिल्की वे में स्थित होता तो यह पूर्णिमा के चंद्रमा से ज़्यादा प्रकाशित और चमकीला दिखाई देता। ए एन यू के वैज्ञानिक क्रिश्चियन वुल्फ का कहना है, यदि यह black hole मिल्की वे में होता तो इसकी चमक के पीछे कोई भी तारा दिखाई नहीं देता। इससे निकलने वाली किरणों के कारण धरती पर जीवन कभी संभव नहीं हो पाता। इस तरह के विशालकाय और तेजी से बढ़ते black hole बहुत अनोखे हैं। इस black hole में मौजूद गैसों को आयनीकृत कर ब्रह्मांड को और पारदर्शी बनाया जा सकता है। आने वाले समय में बड़े आकार के टेलीस्कोप इन black hole की मदद से ब्रह्मांड के विस्तार का सटीक अनुमान लगा पाएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है black hole के बारे में ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इसे प्लीज़ लाइक करें। black hole से संबंधित कोई भी सुझाव हो या सलाह हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और साइंस से संबंधित ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए subscribe करें हमारे channel depth of science को। मैं मिलता हूं आपके लिए हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए be scientific, be imaginary and be curious. Goodbye guys.